कि को गया आगे बढ़ते हैं आप के अलीबाबा को आपने इस्तमाल कैसे करना है लेट से मैं कोई प्रोडेक्ट स्विछ करता हूं अलीबाबा के उपड़ अब पहली चीज मुझे क्या देखनी है कि ये सप्लायर है मैनिफेक्चिर है कैसे बता लगेगा जहां पर कंपनी का नाम लिखा है उसके नीचे आप देखें लिखा रहा है कस्टम मैनिफेक्चिरर इट मीन्स इस अ मैनिफेक्चिरिंग कंपनी आपने वेरिफाइड सप्लायर को नहीं देखना verified supplier it's a title ये खिताब है जो अली बाबा की तरफ से दिया जाता है अब मुझे देखना है कि ये कितने साल से अली बाबा के ओपर मौजूर है क्या लिखा है six years शे साल से ये अली बाबा के ओपर selling कर रहा है अब इसकी जो revenue है monthly वो कितना है it means कि ये एक stable supplier है इसलिए अली बाबा ने इसको verified supplier रखा है उसका title दिया है तो मैंसे securely अपनी purchase कर सकता हूँ अब आप screen के ओपर देखें दो prices लिखी आ रही है कहीं पे दो prices लिखी होती है कहीं पे पांच prices लिखी होती है क्यों? ये vary करती है quantity के साब से इतनी ज्यादा quantity का purchase करते है उतनी ज्यादा उतनी आपकी जो cost price है वो reduce होती होती है अब यहाँ पे लिखी विए range 8.50 to 15.50 US dollar अच्छा आप अली बाबा के ओपर अपनी इस currency को change भी कर सकते है अगर आप पाकिस्तान से देख रहे है जाहर है आप जिस मुल्क में होंगे वहीं से पैसा लगाएंगे अपनी investment करेंगे तो इस चीज़ का देहान रखेगा इसको अपनी अपनी currencies के अंदर convert कर लीज़ेगा कि आपको पता हो कि आपकी currency के अंदर आपके पास से कितने अपने rates के उपर यहां आपने अपनी negotiation skills जो है वो यूज़ करने है और अगर वो 15.50 डॉलर की sell कर रहा है तो आपने इसको reduce करके कम से कम धाई 3, 3, 3, 3 डॉलर इसको कम करवाना है और इसलिए कहा जाता है कि आपकी quantity भी जाद हो reduce करवाने के बाद आप जो order place करेंगे अपना वो Alibaba के platform से ही करेंगे अब हम Alibaba के उपर further discuss करेंगे अपनी next video के अंदर जिसमें हम वो points बताएंगे कि हमें payment system क्या रखना है हमें बात क्या करनी है हमें क्या details हमें required है manufacture के पास से और किस तरह से हमारा stock China to any country deliver होगा DTP क्या होता है shipments कैसे आती है international courier companies क्या होती है कैसे आपका stock लेके आएंगी और कैसे वो Amazon के warehouse तक जाएगा